केंद्री अवित्य मंत्री निर्मला सीतर अवन दौरा बजट लोग सभा में पेश किये जाने के बाद मैं इसे लेकर महरास्ट्र सरकार के नेताओं की एक के बाद एक प्रतक्रियां निकल कर सामने आ रही हैं ठाकरे सरकार में मंतरी नवाब बलिक ने पेश किये गए बजट को लेकर के मोदी सरकार को घिरने की कोशिस की है NCP के नेता और महरास्टर सरकार के मंतरी नवाब बलिक ने कहा है कि ये केंद्र सरकार का बजट था या फिर IT डिपार्टमेंट का ये समझके परे है इन शब्दों के जरिये NCP नेता और मंतरी नवाब मलिक ने आम बजट पर प्रतक्रिया देते हुए सरकार को घिरने की कोशिस की है शरत पवार की पार्टी NCP के नेता और महरास्टर सरकार में मंतरी नवाब बलिक ने कहा कि प्रधान मंतरी नरंदर मोदी ने हर साल दो करोड रोजगार देने की बात कही थी जिसे आज वित मंतरी मला सीता रमन ने जलाते हुए बजट में 60 लाक रोजगार देने पर ला दिया है हम पहले से कह रहे थे कि मोदी सरकार की घुषना ये जुमले बाजी होती है वो आज वित मंतरी ने साबित कर दिया है LIC के IPO लाने को लेकर के मंतरी नवाब मलेक ने कहा कि इसका मतलब है कि LIC को बेचने की भी तैयारी केंदर सरकार ने कर ली है सरकारी कंपनिया बेचो और पैसे कमाओ ये सोच केवल केंदर सरकार की दिख रही है आहम आदमी को इस बजट से कुछ भी नहीं मिला ना ही इंकम टेक्स के जो स्लैब्स हैं उसमें सरकार ने कोई बदलाब किया हो नवाब मलिक ने कंपनिया बेचो और पैसे कमाओ जैसे स्टेटमेंट को लेकर के भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मित्री नरंदर मोदी को घिरने की कोशिस की लेकिन उसे लेकर किया बीजेपी ने नवाब मलिक पर बड़ा पलटवार किया है बी जेपी ने कहा है कि महारास्ट में पिछले दो साल से अगाडी सरकार कैसे पैसे की वसूली करवा रही है यह पूरे देश के सामने उजागर हो चुका है भारती जनता पार्टी नेता ने कहा कि लगता है कि निर्मला सीतर अबन दौरा पेश किया गया बजट नवाब मलिक के पल्ले ही नहीं पड़ा कल महरास्ट में नेता प्रतिपक्ष देविंद्र फणनवीस ने इस बजट से जनता को मिलने वाले फायदों को लेकर बड़े ही आसान भाशा में बताये था कि नवाब मलिक तब भी शायद बजट की एहमियत को नहीं समझ पाए इसलिए उन्हें ये बजट जुम्लेबाजी लग रहा है इसके अलाबा महरास्ट सरकार के कामकाज को लेकर भी भारती जनता पार्टी ने नवाब मलिक को आईना दिखाते हुए फटकार लगाई है कुल मिलाकर के नवाब मलिक बजट के बहाने दरसल घेरने चले थे प्रदानमंतरी नरंदर मोदी को और भारती जनता पार्टी को लेकिन ये दाफ कहीं न कहीं उन पर उल्टा ही पड़ता दिखाई दे रहा है क्योंकि बीजेपी के नेताओं ने सीधे तोर पर नवाब मलिक को आईना दिखाते हुए एक आई की तकरीबन पिछले दो साल से जब से महरास्ट की महाविकास अगारी सरकार का गठन हुआ है लगातार तमाम पब, बार और रेस्टोरेंट से जिस तरीके से वसूली की जा रही है और वहां की दरसल पॉलिस को कैसे घलत तरीके से इस्तेमाल किया गया उसे लेकर भी जो है नेता प्रतिपक्ष दिविंद्र फटनवीस ने और भारती जनताओ पार्टी ने नवाब मलिक को लपिटा है बहराल जो नवाब मलिक दरसल बजट के बहाने घोशना ए जुमलेबाजी दरसल उसको करार दे करके भाजपा पर निशाना साधने की कोशिस कर रहते लेकिन बीजेपी ने उन पर तगड़ा पलट पार करते हुए उन्हें दरसल आइना दिखाने की कोशिस किये केस पर आपका जो भी पॉइंट ऑव व्यू है हमें कोमेंट सेक्षन में जरूर लिख बताएं जल्द दूरुआ किसी दूसरे अपडेट के साथ में अगर आप लोग चैनल पर नाए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर और चाइडबने बेल आइकन को जरूर ट्रे